नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने टीम इंडिया की जर्सी को लेकर सवाल उठाए हैं। ममता बनर्जी ने कहा, सब कुछ गेरुए रंग में रंगा जा रहा है। उनका सीधा निशाना बीजेपी की ओर था। सीएम ममता के इस बयान पर बीजेपी ने पलटवार किया और कहा कि ममता ने तो पूरे कोलकाता को नीले और सफेद रंग में रंग दिया है। मध्य कोलकाता के पोस्ता बाजार में जगद्धात्री पूजा के उद्घाटन अवसर पर सीएम ममता बनर्जी ने कहा, अब सब कुछ भगवा हो रहा है। हमें अपने भारतीय खिलाड़ियों पर गर्व है और मुझे विश्वास है कि वे विश्व विजेता बनेंगे, लेकिन जब वे अभ्यास करते हैं तो उनकी ड्रेस भी भगवा हो गई है। वे पहले नीला रंग पहनते थे, यहाँ तक कि मेट्रो स्टेशनों को भी भगवा रंग में रंगा जा रहा है। एक बार मैंने सुना था कि मायावती ने अपनी मूर्ति बनवाई है, लेकिन अब ये सामान्य हो गया है। अब हर चीज का नाम नमो के नाम पर रखा जा रहा है, इसे स्वीकार नहीं किया जा सकता। ममता बनर्जी ने किसी का नाम लिए बगैर इस कृत्य की निंदा की। उन्होंने कहा, मुझे उनकी मूर्तियां खड़ी करने पर कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन वो हर चीज को भगवा रंग में रंगने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने एक बार देखा था कि मायावती ने अपनी एक मूर्ति बनवाई थी, उसके बाद मैंने ऐसा कुछ नहीं सुना। इस तरह की नौटंकी हमेशा फायदे की ओर नहीं ले जा सकती। सत्ता आती और जाती रहती है। बीजेपी पर कटाक्ष करते हुए ममता बनर्जी ने कहा कि ये देश जनता का है, न कि सिर्फ एक पार्टी की जनता का।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।